Hello students, welcome to Dr Inamdar Ayurved Academy. आज हम देखेंगे ओज। उससे पहले एक बात बता दूं, आज का लेक्चर हमारा बोर्ड के ऊपर नहीं होगा, आज हम पेजेस के ऊपर देखेंगे क्योंकि इतना वक्त मैं नहीं निकाल पा रही हूँ कि मैं बोर्ड पर जाकर लेक्चर रिकॉर्ड कर पाऊँ प्रॉपरली। सो, मैंने ऐसे सोचा कि मैं क्लिनिक्स में ही जैसे जैसे बीच बीच में वक्त मिलेगा तो मैं आ, वैसे ही रिकॉर्ड कर लूँगी और then I will upload. So आज हम पेज पे लेंगे। इन केस अगर आप लोगों को कोई टॉपिक इस तरह से नहीं समझ में आया है या कुछ रह गया है तो आप लोग मुझे बता देना कमेंट में, मैं वो वापस वापस से आपको समझा दूंगी। ठीक है, तो आज एडजस्ट कर लेना, हम लोग पेजेस पे देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओज, इसकी मुझे बहुत रिक्वेस्ट आई थी, मैसेजेस आए थे, ओज लीजिए। बहुत सारे टॉपिक्स आए हुए हैं और भी, उसी में से एक है ओज। तो ओज का आयुर्वेद में बहुत महत्व है। आप लोगों को एग्जाम में तो महत्व है ही इसका, क्योंकि ओज आता रहता है शॉर्ट नोट के लिए, जैसे निरुक्ति बता दीजिए, उसका महत्व बता दीजिए आयुर्वेद में, या उसकी nirmiti बता दीजिए, इस तरह से शॉर्ट नोट्स आते रहते हैं। और उसके अलावा लॉन्ग आंसरिंग के लिए भी आता रहता है, पंद्रह टेन मार्क्स का वगैरह, तो जिसके अंदर आपको सिर्फ आयुर्वेदिक पार्ट भी पूछ सकते हैं ओज का, जैसे ओज का पूरा एक्सप्लेन करना है, पूरी निरुक्ति से लेके महत्व तक, nirmiti तक, फिर किस आचार्य ने क्या कहा है वो सारा उसमें एक्सप्लेन करना है हम आप लोगों को। या फिर मॉडर्न साइंस से अटैच करके कनेक्ट कर, किया हुआ भी आप लोगों को क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जैसे ओज की व्याख्या आयुर्वेद महत्व स्पष्ट कीजिए, और आयुर्वेद का मॉडर्न साइंस का हम लोग इम्यूनिटी को कंपेटिबल मानते हैं ओज से, तो इम्यूनिटी को एक्सप्लेन कीजिए, इम्यूनिटी के टाइप्स एक्सप्लेन कीजिए। इस तरह से कंबाइंड क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। और और आयुर्वेद में चिकित्सा के दृष्टि से तो आयुर्वेद ओज का बहुत महत्व है, क्योंकि जब भी हम लोग डिसीज की सीवियरिटी तय करते हैं या द्रव्य सिलेक्ट करते हैं पेशेंट्स के लिए, तो उस वक्त भी आप लोगों को ओज को कंसिडर करना होता है। ओज आयुर्वेद की खासियत मान सकते हैं हम लोग। कुछ कुछ चीजें हैं जो सिर्फ आयुर्वेद में ही बताई गई हैं, जैसे दिनचर्या, ऋतुचर्या, ये सिर्फ आयुर्वेद में बताई गई है और वर्ल्ड वाइड बहुत माना जा रहा है आजकल इन चीजों को। तो उसी तरह से ओज भी है जो आयुर्वेद की खास खासियत है, इसमें इस इसकी आयुर्वेद में बहुत अहमियत है। तो ओज इन केस जैसे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं जिनको आयुर्वेद के बारे में अभी ज्यादा कुछ मालूम नहीं है उनको, या फिर रुग्ण आया है कोई आपके पास, तो उसको आप लोग क्या समझाओगे कि ओज क्या है, जिसको आयुर्वेद के बारे में कुछ पता नहीं उसको। तो हम लोग कहते हैं कि बल है आपका, इम्यूनिटी है आपका, व्याधि प्रतिकारक क्षमता है, इसको हम लोग ओज मानते हैं। लेकिन एक्चुअली ओज क्या है अकॉर्डिंग टू आयुर्वेद साइंस हम लोग आगे देखेंगे। ठीक है, तो पहले स्टार्ट करते हैं ओज की व्याख्या या निरुक्ति, व्याख्या और निरुक्ति। ठीक है, ओजस्तु तेजो धातूनाम शुक्रांतानाम परम स्मृतम अष्टांग हृदय का श्लोक है ये ग्यारहवें अध्याय के अंदर का। ओजस्तु तेजो धातु नाम शुक्रांता नाम परम स्मृतम। ठीक है, ये इसको, इसको हम लोग निरुक्ति कह सकते हैं कि ओज क्या है। ओज धातु का, सारे धातु का, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, इन सातों धातुओं का तेज है। कौन सा तेज है? पर तेज है। पर मीन्स श्रेष्ठ वाला तेज है, इन द सेंस कि जो जो श्रेष्ठ पार्ट है उसका, सर्व धातुओं के सार का, उसको हम लोग ओज कहते हैं। ठीक है, रस से लेकर शुक्र तक सभी धातुओं, धातुओं का श्रेष्ठ सार, या कह सकते हैं इसेंस ऑफ ऑल धातु, स्टार्टिंग फ्रॉम रस टू शुक्र, इसेंस ऑफ ऑल धातु, सारे धातुओं का सार। कौन सा वाला सार? श्रेष्ठ वाला सार, जिसको हम होली ग्रेल ऑफ लाइफ भी कह सकते हैं, जो प्योरेस्ट है, प्योरेस्ट ऑफ ऑल थिंग्स। ठीक है, ओज क्या है? ओज के अंदर किसी मल की, मल उसके अंदर कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, सिर्फ प्योर फॉर्म में होता है ओज, और उसी को हम लोग होली ग्रेल ऑफ लाइफ भी कह सकते हैं। नेक्स्ट हम नेक्स्ट श्लोक, अच्छा ये श्लोक जो सारे हैं ये इजी इजी श्लोक हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर ये नहीं लिखेंगे एग्जाम में तो आपका स्कोर अच्छे से नहीं हो पाएगा। आपको ये श्लोक याद करने हैं और इजी है, जैसे आप दो चार बार श्लोक पढ़ लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। और कभी भी आयुर्वेद के अंदर मेन मेन श्लोक अगर आप लोग याद करेंगे तो उसकी वजह से एक तो आपको राइटिंग में भी बहुत हेल्प होती है कि आपको सब कुछ याद ला ला के एक्सप्लेन नहीं करना पड़ता। श्लोक के अंदर सारा कुछ दिया होता है, आप लोगों को सिर्फ वो श्लोक याद करके उसके अकॉर्डिंग उसको एक्सप्लेन करना होता है। तो नेक्स्ट व्याख्या का श्लोक है हमारा, रसादीनाम शुक्रांतानाम धातुनाम यत परम तेजः तत् खलु ओजः तदेव बलम इति उच्यते। ठीक है, स्वशास्त्र सिद्धांतात, ये सुश्रुत सूत्र स्थान पंद्रह का श्लोक है। तो सुश्रुत क्या कहते हैं, रसादि शुक्र तक के सारे जो सातों धातु हैं उनका ये पर तेज है। अब यहाँ तेज का मतलब उष्ण गुणात्मक नहीं है, हम लोग धातु के आगे, ओज के आगे गुण देखेंगे जो हमने शीत माना है। तेज का मीनिंग यहाँ पे हम लोग उसको उष्णता जिसके अंदर है वो नहीं मानेंगे। ये हम इस तरह से कह रहे हैं कि वो उसका तेज है, मीन्स उसका सारांश है, उसका अर्क है। ठीक है, इस हिसाब से उसको तेज वर्ड लिया गया है सारांश कहने के लिए। तो रसादीनाम शुक्रांता नाम धातु नाम, रसादि सारे शुक्र तक के सातों धातुओं का पर तेज, पर सारांश, श्रेष्ठ सारांश, पर मीन्स श्रेष्ठ, श्रेष्ठ सारांश है ओज, तदेव बलम इति उच्यते, उसी को हम लोग बल भी कह सकते हैं, ऐसा सुश्रुत कहते हैं। स्वशास्त्र सिद्धांतात, अपने शास्त्र के अकॉर्डिंग। अपना शास्त्र कौन सा है? आयुर्वेद। आयुर्वेद शास्त्र के अकॉर्डिंग उसी को, ओज को ही हम लोग बल भी कह सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोगों को ये फर्क देखना है कि एक्चुअली बल आपको चिकित्सा की दृष्टि से बताया गया है कि ये बल है, जब हम लोग ओज, किसी के अंदर ओज का जब ढूंढते हैं चिकित्सा देते वक्त, किसी का ओज अच्छा है किसी का नहीं है, ये कैसे हम लोग मानेंगे? जैसे कुछ कुछ व्याधि है प्रमेह के अंदर, न्यू व्याधियों में माने तो राजयक्ष्मा और एच आई वी के अंदर माना जाता है ओजक्षय, और ग्रंथ में बताया गया है कि प्रमेह के अंदर ओजक्षय होता है। तो ये कैसे पहचानेंगे हम लोग कि ओज का क्षय हुआ है? तो इस वक्त जब चिकित्सा के और निदान के कंसिडर निदान को कंसिडर करते हुए हम लोग इसको बल कह सकते हैं। लेकिन एक्चुअली में ओज जो है एक द्रव्य है। क्यों? क्योंकि उसके गुण बताए गए हैं, उसका वेट बताया गया है हम लोगों को, है ना, आगे उसका प्रमाण बताया गया है, वेट नहीं, उसका प्रमाण बताया गया है कि वो कितना होता है। तो बल का प्रमाण ऐसे नहीं एक्सप्लेन कर सकते हम लोग ना। तो बल क्या है? कार्य है, और ओज क्या है? कारण है। जैसे मान लो अभी ये पेन आप लोगों को नजर आ रहा है इसके अंदर, वीडियो के अंदर, तो राइटिंग ये क्या है? एक कार्य है, ठीक है। और वो किस कारण कारण द्रव्य से हमने किया है? पेन। पेन को कारण द्रव्य को इस्तेमाल करते हुए हमने राइटिंग का कार्य किया है। तो ये क्या होता है? कार्य अनुमान गम्य होता है। तो उस तरह ओज जो है कारण द्रव्य है, जिसकी वजह से हमको बल प्राप्ति होती है, और बल प्राप्ति ये क्या है? कार्य है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे ओज के पर्याय। ओज को और किस किस वर्ड से अलग अलग ग्रंथों में बोला गया है। तो ओज को सार कहा गया है, सर्वधातु सार, स्थिरांश, स्नेह, प्रसाद, रसात्मक या रसहा, जीवशोणित, दीप्ति, कांति, प्राकृत श्लेष्मा, धारी, महत, ये सारे क्या है? ओज के पर्याय हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे ओज को अलग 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 ग्रंथकारों ने ओज को अलग अलग तरीका से एक्सप्लेन किया है। तो वाग्भट ने जो है शुक्र मल माना है ओज को, ठीक है। वाग्भटाचार्य ने क्या कहा है? शुक्र का मल कहा है ओज को। दूसरा शारंगधर ने उसको उपधातु कहा है शुक्र का। और डलहन ने इसके बारे में ये कहा है कि शुक्र का पोषक अंश, जैसे हम लोग धातु nirmiti के वक्त देखते हैं, एक एक धातु का निर्माण होता रहता है, उसके उसके पोषण अंश से उस पर धातु अग्नि की प्रक्रिया होकर धातु की nirmiti होती रहती है। जैसे आहार रस के ऊपर रस धातु अग्नि की प्रक्रिया होती है, फिर उससे रस धातु की nirmiti होती है और दूसरा पोषक अंश रक्त धातु का निकलता है, फिर रक्त धातु की nirmiti होती है और मांस का पोषक पोषण अंश निकलता है। उस तरह से शुक्र पोषक अंश जो है उसके ऊपर शुक्राग्नि की प्रक्रिया होती है और वो पाचन होने के बाद स्थायी स्वरूप में शुक्र धातु की nirmiti होती है और सूक्ष्म तेजोभूत फॉर्म में ओज निर्माण होता है शुक्र धातु से। ऐसा किसने माना है? डल्हन आचार्य ने कहा है, ठीक है। डल्हन टीकाकार हैं, उन्होंने कहा है।
कि शुक्र के पोषक भाग से, जैसे हम इसको हम लोग कह सकते हैं शुक्र का सार भाग सिर्फ ओज को कहा है डल्हन ने, लेकिन हम लोग क्या कह रहे हैं कि रस से लेके शुक्र तक सातों धातुओं का सार भाग क्या है या तेजोभूत भाग है ओज। तो ये सबके अलग अलग कंसिडरेशंस है, हम लोगों को पता होने चाहिए, लेकिन चिकित्सा करते वक्त और आयुर्वेद शास्त्रों को इन ऑल मानते वक्त हम लोग यही मानते हैं कि ओज का रस से लेके शुक्र तक सारे धातुओं का सार भाग क्या है और पर वाला सार, श्रेष्ठ वाला, प्योरेस्ट इसेंस जो है वो हम लोग ओज मानते हैं। नेक्स्ट चरक ने इसमें और एक चीज कही है, प्राकृतस्तु बलम श्लेष्मा विकृतो मल उच्यते सच एव ओजः स्मृतः काये सच पापमोपदिश्यते। चरक सूत्र स्थान का श्लोक है। तो इसमें उन्होंने कहा है प्राकृत बल क्या है, श्लेष्मा है, ठीक है। प्राकृत श्लेष्मा मीन्स कफ, प्राकृत कफ क्या है, बल है, और विकृतो मल उच्यते, वो जब विकृत हो जाएगा तो उसको मल कहेंगे। सच ओ, एव ओजः स्मृतः, उसी को हम ओज कहते हैं। काये च पापमोपदिश्यते, काया मीन्स शरीर को, पापमा मीन्स डिसीजेस, डिसीज से, व्याधि से वो दूर करता है ओज, ठीक है। ओज क्या करता है, शरीर को व्याधि से दूर करता है। और ओज क्या है, श्लेष्मा ही है, और प्राकृत जो श्लेष्मा है वो ओज है या वही बल है, ये चरक का मानना है। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी यहाँ जो श्लेष्मा या कफ का उल्लेख किया गया है ये त्रिदोष वाला कफ नहीं है, ये अलग, क्योंकि कफ सदृश है इसलिए ओज को कफ बोला गया है, ऐसा मेरा मानना है। ये जो कफ है यहाँ पे इसका अलग, ये अलग चीज है, और जो त्रिदोषों वाला वात पित्त कफ वाला जो कफ है वो अलग है। अगर ऐसा नहीं होता तो अलग से त्रिदोष और अलग से ओज की, ओज का एक्सप्लेनेशन करना जरूरी नहीं होता, सिर्फ उसी को बोल देते कि हाँ त्रिदोष वाला जो कफ है वही बल है और उसी की वजह से वो वही सार भाग है, ऐसा कुछ कहते हैं। लेकिन त्रिदोष वाला कफ अलग से एक्सप्लेन किया गया है एंड ओज अलग से एक्सप्लेन किया गया है। तो यहाँ जो कफ है ये इसलिए ओज को कफ कहा गया है कि ये ओज कफ के सदृश दिखता है या उसका स्वरूप, उसके गुण कफ से कुछ आ, मिलते जुलते हैं। हाँ, इसमें एक और चीज श्लेष्मा के गुण भी बताए गए हैं और ओज के अलग से गुण, त्रिदोष वाले श्लेष्मा के गुण बताए गए हैं और ओज वाले ओज के गुण अलग से एक्सप्लेन किए गए हैं। तो इस तरह से नहीं किया जाता अगर दोनों सेम होते तो। तो अकॉर्डिंग टू मी ये जो श्लेष्मा या कफ है ये अलग चीज है और ये सिर्फ कफ सदृश होने की वजह से ओ, ओज को श्लेष्मा का उपमा दिया गया है। एक्चुअली में त्रिदोष वाला श्लेष्मा हम यहाँ पर नहीं लेंगे, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इन केस कुछ नहीं समझा है तो आप लोग मुझे पूछ लेना कमेंट सेक्शन में and I will explain them.
नेक्स्ट टॉपिक इसके अंदर हमारा है ओज की nirmiti, ठीक है। ओज निर्माण कैसे होता है? हमने देखा कि ओज सारे धातुओं का, सप्त धातुओं का सार भाग है, तो वो उसकी nirmiti होती कैसे है, ठीक है। तो ये चरक सूत्र स्थान का श्लोक है अगेन। भ्रमरैः फल पुष्पेभ्यो फल पुष्पेभ्यो यथा संचीयते मधु तद्वद ओजः शरीरेभ्यो गुणैः संभ्रियते नृणाम। अत्र शरीरेभ्यः इति धातुभ्यः च गुणैः इति सारभागैः। इसके ऊपर चक्रपाणि की टीका भी हमने यहाँ पे बता दी कि भ्रमर मीन्स जो मक्खियां हैं जो शहद जमा करती है, मधु का संचय करती है, कहाँ से? फल और पुष्प से। फल और पुष्प का सार भाग लेकर, अर्क लेकर मधुमक्खियां क्या करती है? शहद की nirmiti या संचय करती हैं उसके छत्ते के अंदर शहद के। तो उसी तरह से शरीर के अच्छे अच्छे गुण, अब मधु के अंदर सारे फलों और फूलों के अच्छे अच्छे गुण कलेक्ट किए जाते हैं, बराबर। जैसे अब हम लोग अगर निचोड़ दें किसी फल को तो वो जूस बनेगा, या फूल को निचोड़ दे तो उसका रस निकलेगा, पर वो शहद हम लोग नहीं बना सकते, राइट। मधु की nirmiti हम नहीं कर सकते, वो मधुमक्खियों के अधीन है कि वो उसका प्योरेस्ट फॉर्म या जो उनको मध nirmiti के लिए जरूरी है वो वाला फॉर्म उनका चूस लेती है शहद फल से और पुष्पों से, और उससे मधु की nirmiti करते हैं। हम ये नहीं कर सकते, हमको नहीं पता कि कौन सा अर्क निकालना है जिससे हम लोग मधु की nirmiti कर पाएंगे। तो उसी तरह से ओज की भी शरीर के अंदर जो जो अच्छे अच्छे पार्ट्स, प्योरेस्ट पार्ट्स है, उसका संचय किया जाता है और उससे ओज की nirmiti की जाती है। शरीरेभ्य गुणैः ही सम्रियते, वो शरीर के गुणों वाला ही होता है। मनुष्य शरीर के गुण वाला ही वो ओज होता है, लेकिन उसके अंदर के जो प्योर प्योर फॉर्म होते हैं उनको यहाँ पे लिया जाता है। तो यहाँ शरीर शरीर के गुणों वाला से कंसिडर करना है हमको धातु के गुण वाला, मतलब क्योंकि सातों धातुओं का अर्क है तो इसलिए हमको सातों धातुओं के गुण वाला ही ओज मिलने वाला है, लेकिन उसका जो प्योर फॉर्म है वो फॉर्म वाला गुण यहाँ पे हमको मिलने वाला है। श्रेष्ठ गुण, तेजोबुद्ध गुण वाला ओज हमको मिलने वाला है, सप्त धातुओं में से कलेक्ट किया हुआ। ओज nirmiti, अब गर्भाशय के अंदर ओज nirmiti किस तरह से होती है, ये हमने देखा कि जब हमारा शरीर में रोज ओज nirmiti होती रहती है वो किस तरह से होती है। आहार रस से ही ओज की nirmiti होती है ऑब्वियसली, और इसीलिए हम लोग ये भी मानते हैं कि आहार अच्छा लेना चाहिए। इम्यूनिटी बूस्टर्स, जिसको हम लोग आजकल तो बहुत फेमस हो चुका है इम्यूनिटी बूस्टर्स, तो ओजोवर्धक द्रव्य हमको हमेशा लेते रहने चाहिए, जिसकी वजह से हमको हमारे शरीर में ओज की nirmiti अच्छी होती रहे, क्योंकि आहार रस से ही ओज की nirmiti आगे चल के होते रहने वाली है। तो इस तरह से ये हमारा रोज का ओज nirmiti के लिए कहा गया हुआ श्लोक है कि जिस तरह से मधुमक्खियां मध का कलेक्शन करती है, उस तरह से हमारे शरीर में ओज की nirmiti होती रहती है सार भाग से। अब गर्भाशय के अंदर जब इंट्रायूटेराइन लाइफ के अंदर ओज nirmiti कैसे होती है, तो सबसे पहले शुक्र शोणित का संयोग होता है, राइट। तो गर्भ nirmiti के वक्त शुक्र शोणित के संयोग के बाद उसके सार के रूप में ओज की निर्माण, ओज का निर्माण होता है। जैसे शुक्र शोणित से गर्भ निर्माण होता है और उसका सार भाग निर्माण होता है जिसको हम लोग ओज कहते हैं। और उसके, उसके बाद फिर कलल अवस्था में जाता है गर्भ, राइट। शुक्र शोणित संयोग के बाद नेक्स्ट स्टेज कही गई है कलल अवस्था। तो जब कलल अवस्था में और शुक्र शोणित का संयोग या गर्भ पहुंचता है तो फिर उस रस, उसकी, उसके अंदर ओज की nirmiti रस के सार के रूप में होती है। पहला धातु बनता है रस और उसके सार के रूप में ओज की nirmiti होती है। और वही फिर आगे चल के चतुर्थ माह में जब हृदय की nirmiti होती है, आयुर्वेद में हृदय की nirmiti गर्भाशय के अंदर फोर्थ मंथ में मानी गई है। तो जब हृदय की nirmiti होती है तो उसके अंदर फिर वो ओज प्रवेशित होता है और फिर जैसे जैसे उत्तरोत्तर धातु और ऑर्गन्स अवयव की nirmiti होगी तो उस तरह से वो ओज सारे, सारे शरीर में संचार करता रहता है। ये गर्भाशय के अंदर ओज nirmiti हमने देखी।